प्रिये विधार्तियों, RCI Education अबानसुर की ओनलाइन क्लास में आप सभी कक्षा 12th Artsons के साहित के विधार्तियों का स्वागत है। आप इसी वीडियो के माध्यम से जो पढ़ाई अर्जित कर रहे हैं, वो बड़े हर्स के साथ, उमंग के साथ अर्जित करते रहें। क्योंकि ये समय ये आपके लिए बहुत ही महतपून समय है और इस महतपून समय में आप अगर इस समय का सद्विवयोग कर लिए तो आपको परिक्षा, टैस्ट या आगे किसी प्रिकार की समय नहीं आएंगी। प्रिये विद्धार्तियों आप सभी विद्धार्तियों इस समय का सद्वियोग सही तरीके से और हर्स कुछी के साथ से करें। तो आज अपना जो चंद है आज वीडियो के माद्य में से जो आपके सामने जो चंद डाला जा रहा है वो है वनसस्त चंद है। प्रियेविधार्तियों इसकी परिवासा, इसका लक्षन, पहचान है वो जतव तू वनसस्तम उदिरितम जरों, जतव, जगन और तगन, जगन और रगन, प्रतेक चरण में, प्रतेक पाद में, अगर हमारे सामने, जगन, तगन और जगन और रगन, ये गन चिन्न है, हमारे सामने प्रतेक पाद में, जिस चंद में सामने आते हैं, वो चंद होता है, वनसस्त चंद, कौन से चंद होता है, वनसस्त चंद, वनसस्त चंद में, प्रतेक चंद में, जगन तगन और जगन और रगन, ये गन होते हैं, और इन गनों के अधार पर वो चिन्न, वो देता हुमें, वन सस्त छंद में प्रतेक पाद में प्रतेक पाद में प्रतेक पाद में पाद यह नि चर्ण प्रतेक पाद में प्रतेक पाद में जगाने लगू दीर लगू जगाने जगाने तथा रगन गन होते हैं इनके चिन होते हैं, इसके प्रतेक पाद में बारे वर्ण होते हैं समवरत चंद है प्रिये विधारतियों इसको समवरत चंद क्यों माना इसको भी वसंत तिलका की तरह समवरत चंद इसलिए माना है कि इसके प्रतेक पाद में बारे वर्ण होते हैं प्रतेक पाद में जगण तगण और गण यह गण होते हैं ईसके चार गण में तीन वर्ण होते हैं來 ॡढ़ा तो चार थी बार्ण होगी है वारे वर्ण होते हैं है कौन सो समवरत चंद कहला है चंद तीन परकार के वैसे होते हैं, मतलब तीन परकार के उधारण होते हैं, संवरत, अर्द संवरत और विशम संवरत, तो यह संवरत कैसे है, क्योंकि इसमें पूरे पादों में, पूरे चरणों में समान वर्ण होने से, इसको संवरत चंद माना है, इसका जो उधारण है, यह आपके सामने लिखा जाएगा, इसका जो उधार्ण है, यह लिखा जाएगा आपके सामने, देखिए, भवन्ती उधार्ण है, ओ-दा-ए-रणम. गान पहला है, बवन्ती नम्राशे तै, अर्वे है, फलोद गमई है, यह पहला चण हुआ, प्रिये विधार्थियो, वन्सस्त चंड में, चंड में, जगण, तगण, जगण और रगण, यह गण होते हैं, तो यहां पर जब आपन इसको गण चंड से प्रिक्ट करेंगे, तो जैसे लगू, दीर्ग और लगू, यह कौन सा गण हो गया? यह हो गया जगण, यह कौन सा हो गया? जगण, यह दीर्ग और लगू, यह हो गया तगण, फिर लगू, दीर्ग और लगू, यह हो गया जगण, फिर दीर गे लगू दीर ये हो गया रगण ये माता राज जैभा वन टू थ्री फोर फाइव सिक्ष सेवन एट नाइन टैन एवन ट्वेल यानि ये बारे वर्ण हो गई पर इस चारण में कितरे वर्ण हो गई बारे वर्ण हाँ बारे वर्ण हो गई बारे वर्ण होने से इसको समवर्चन वाना ऐसे ही दूसरा जो पाद है इसका वो है नव अम्बू अम्बू भी भूरी विलंबिनो भी लंबिनो गनाहा इसमें आप देखिए इसमें ये जो रह है ये रह आगे पिछले वाले वर्ण पर ही असर डालेगा इसलिए वो ये दीर्ग हो सकता है लेकिन इसके ऊपर रह तो इसको दीर्ग नहीं मानेंगे इसको लगू मानेंगे लगू फिर ये दीर्ग और फिर ये लगू तो ये कौन सा गण हो गया ये हो गया जगण कौन सा गण हो गया जगण ऐसे ही आगे देखो दीर्ग दीर्ग और लगू ये कौन सा हो गया ये हो गया तगण तगण हो गया अब ये लगू दीर्ग और लगू ये हो गया जगण ये हो गया जगण और ये क्या हो गया लगू लगू और दीर्ग ये हो गया रगण इस प्रकार से इनवेप किसमे बार वर्ण बार वर्ण इसमें बार वर्ण हो गया इसलिए इसलिए अब चंदूसरा आगे है इसका तीसरा अनुधधता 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 शत्पुर्शहा शत्पुर्शहा सम्रदेभी ये वे बारे वर्ण हाँ स्वभाव स्वभाव एव एश एव एश परोपकारिणाम पैरोपकारिणाम इन में भी बारे बारे वर्ण हैं देखें आप लगो दीर्ग लगो ये हो गया दीर्ग दीर्ग लगो एक ये हो गया एक लगो दीर्ग और लगो ये हो गया एक दीर्ग लगो और दीर्ग एक ये हो गया प्रिये विध्धार्तियों आप इसमें देखते रहें कि ये जो छंद्ध हमारा जो संवरत्चंद है जिसमें अनुस्टुप को भी वसंतिलका को भी और वनसस्त चंद को भी इनको संवरत्चंद इसलिए माना है क्योंकि इनमें परतेक पाद में चारोपादों में समान वरन होते बढं़े हैं वनसस्त चंद है जतव तु वनसस्तं उधीर तम जरो यानि वन्सस्थ छंद है क्या जिस चंद में जगन तगन और जगन और रगन यह जहां गण होते हैं यह जहां गण प्रिक्ट किये जाते हैं यह गण जहां डाले जाते हैं वो चंदे वनसस्त चंद होता है इस चंद के अंदर जो अपने उधान लिखवाया था वो है भवंती नम्रास्तरवय फलोद गमई नव अम्बू विभूरी विलंबिने घनहा अनुद्यताशत पुर्श अपन संस्कृत में पढ़ते हैं कि विद्याददाती विनियम विनियाद्याति पात्रताम पात्रतवात आपनों टी धनम धनातधर्मय है ऐसे ही उस स्लोक में जिस तरह से जिस बात को बताई गई है उसी प्रकार बवंती नम्रा तरवय, पेड जुग जाते हैं फलोध में फलाने से यानि पेड जब फलाएंगे तो नीचे जुग जाएंगे उसी परकार से जो शत्पुरुष हैं वो अपनी संप्रत्दी को अपनी सिद्धी को पा करके वो बिल्कुल जुग जाएंगे अर्थात नम्र हो उसी प्रकार से दूसरी बात है कि नव अम्बू भी भूरी विलम्बने घना गराईनी बादल बादल अत्ते डिक नवीन पानी को बढ़ करके नए जल को बढ़ करके विलम्बने जुग जाते हैं अर्थाद आकास जो नीचे आ जाते हैं उसी प्रकार से यह जो सत्पूर्शें इनको बताया गया है। वो हमेशा नमर रहते हैं, वो जुग जाते हैं, जैसे आम का पेड़ है, आम के पेड़ के उपराम आते हैं, तो आम की जो टैनिया हैं, वो नीचे जुग जाते हैं, हलाएं कि वो गवन नहीं करता है, काम मेरे अंदर बहुत बड़ा फला आ गया, तो मैं बड़ा हो गया, ऐस का वीडियो यही रहेगा आप इस वीडियो के माद्दिम से अच्छी तरह अरजित करते रहें और आगे का वीडियो हम आगे डालें